हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आपका voter id card आपके Aadhaar card के साथ link हुआ या फिर नहीं हुआ, ये आप kaise pata kar सकते हैं, यानी कि उसका status आप kaise check kar सकते हैं। और यदि आपने अभी तक अपने voter id card को अपने Aadhaar card से link नहीं किया है तो उसके लिए मैंने पहले एक वीडियो बना रखा है जिसमें मैंने आपको बताया है कि कैसे आप अपने voter id card को अपने Aadhaar card से link कर सकते हैं। तो उस वीडियो का link आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप चाहें तो उस वीडियो को भी देख सकते हैं। तो अपने एप्लीकेशन का status देखने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन में वोटर हेल्पलाइन नाम से ये ऐप इंस्टॉल करना होगा। यदि आपने अपने voter id card को अपने Aadhaar card से link कर लिया है तो ये ऐप आपके फ़ोन में पहले ही आपने इंस्टॉल कर लिया होगा। तो आपको इस ऐप को ओपन कर लेना है। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपको एक्सप्लोर के नाम से ये ऑप्शन मिलेगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद इसके अंदर आपको ये status ऑफ एप्लीकेशन के नाम से ऑप्शन मिलेगा, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद सबसे पहले आपको अपने जो रेफरेंस आईडी है वो यहाँ पे लिखनी होती है। तो जब आपने अपने voter id card को अपने Aadhaar card से link किया था तो लास्ट में आपको एक रेफरेंस आईडी मिली थी। मैंने जो पिछला वीडियो बनाया था उसमें मैंने लास्ट में आपको बताया था कि ये जो रेफरेंस आईडी है ये आपको कहीं पे लिख के रख लेनी है। ओके, तो वही रेफरेंस आईडी आपको यहाँ पे लिखनी है और उसके बाद आपको ट्रैक status ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यदि आपके एप्लीकेशन पे काम स्टार्ट हो गया है या फिर आपकी एप्लीकेशन कंप्लीट हो गई है तो उसका status यहाँ पे नीचे आपको दिखा दिया जाएगा। लेकिन यदि आपके एप्लीकेशन पे अभी तक कोई भी काम नहीं हुआ है तो ऐसे में आपको यहाँ पे क्या दिखाता है और उसके बाद आपको कैसे इसको चेक करना है वो भी चलिए मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। तो जब भी मैं यहाँ पे अपने एप्लीकेशन का status चेक करने की कोशिश करता हूँ तो नीचे यहाँ पे लिखा हुआ आता है ट्रैकिंग status is, इसके अलावा यहाँ पे और कुछ भी नहीं आता है। ओके, तो यदि आपके पास भी इसी तरह से दिखा रहा है तो आपको करना क्या है, आपको गूगल क्रोम ब्राउजर ओपन कर लेना है और उसके बाद आपको गूगल में टाइप करना है एन वी एस पी और इसे सर्च कर लेना है। उसके बाद नीचे आपको ये यहाँ पे जो Voter card है उसकी जो वेबसाइट है वो यहाँ पे ये मिल जाएगी, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और इसे ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको इसके अंदर नीचे की तरफ आना है और नीचे आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा ट्रैक एप्लीकेशन status, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद सबसे पहले आपको अपना स्टेट यहाँ पे सिलेक्ट करना होता है और उसके बाद आपके जो रेफरेंस आईडी है वो यहाँ पे लिखनी है और आपको यहाँ पे ट्रैक status ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप ट्रैक status ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो देखिए नीचे की तरफ यहाँ पे अभी मेरी एप्लीकेशन के अंदर बताया जा रहा है कि आपकी जो एप्लीकेशन है वो यहाँ पे सक्सेसफुली सबमिट हो गई है, लेकिन इससे आगे इसके ऊपर कोई भी अभी तक काम नहीं हुआ है। ओके, जब हम एप्लीकेशन के अंदर चेक कर रहे थे तो हमें वहाँ पे कुछ भी शो नहीं कर रहा था, लेकिन जब वेबसाइट के ऊपर आप इसको ट्रैक करोगे तो आपको यहाँ पे कुछ इस तरह से दिखाएगा। इसके बाद आपको इसमें थोड़ा नीचे आना है। जब थोड़ा नीचे आओगे तो यहाँ पे आपको आपकी एप्लीकेशन की पूरी डिटेल्स दिखा दी जाएंगी, लेकिन जब हम ऐप के अंदर status चेक करने की कोशिश कर रहे थे तो वहाँ पे हमें कुछ भी नहीं दिखा रहा था। ओके, तो यदि आपको भी इस तरह से status देखने में प्रॉब्लम आ रही है तो आपको गूगल के अंदर इस वेबसाइट को सर्च करना है, ओपन करना है और यहाँ से आपको अपने status को चेक कर लेना है। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताएं और यदि आपके कोई सवाल है जो आप मुझसे पूछना चाहते हैं तो वो भी आप मुझे नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और यदि वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बेल के आइकन को ऑल पे सेट जरूर कर लें। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नए टॉपिक पे नए वीडियो के साथ दोबारा से मिलते हैं, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।